Hey everyone, welcome back to my cooking channel. आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे आप ब्रेकफास्ट में बनाइए या फिर बच्चों के टिफिन में भेजिए या फिर इवनिंग टाइम स्नैक्स में खाइए। बेहद ही लाजवाब healthy recipe रहने वाली है और इसे बनाना बेहद ही सिंपल, मिनटों में बनके हो जाती है रेडी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है बेसन और उसे उसमें पानी डाल के एक गाढ़ा सा घोल हमने बना लेना है। पहले ही ज़्यादा पानी नहीं डाल देना है, बाद में यदि ज़रूरत होगी तो हम पानी को और ऐड कर लेंगे। इसको रख देंगे साइड में ताकि ये थोड़ा सा रेस्ट कर ले और अच्छे से फूल जाए। तो जो सब्जियां मेरे पास रखी थी वो सब्जियां मैंने ले ली है। तो एक गाजर, एक प्याज, छोटा टमाटर, पत्ता गोभी, पालक और शिमला मिर्च तो थोड़ी सी रखी थी, आधी शिमला मिर्च के लगभग मैंने ले ली है। सब सब्जियों को अच्छे से छील लिया है और पानी में इसको धो लेना है। तो आपके पास जो सब्जियां रखी है आप वो यहाँ पे ले सकते हैं। सब सब्जियों को बारीक बारीक काटना है। इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है हैंड चॉपर और सभी सब्जियों को साथ में ही डाल दिया है। तो यहाँ पे मैंने आज लहसुन नहीं डाला है, आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हो, फूल गोभी भी डाल सकते हो, पनीर भी डाल सकते हो, बीन भी डाल सकते हो, खीरा डाल सकते हो। जो सब्जियां, क्योंकि ये वेजिटेबल से भरपूर healthy recipe रहने वाली है, तो आपके पास जो सब्जियां हैं आप वो सब सब्जियां डाल सकते हो या फिर आपको जो पसंद है वो आप डाल सकते हो। तो सभी सब्जियां बारीक बारीक से कट गई थी, मैंने इसको डाल दिया है हमारा जो बेसन घोल के रखा था ना उसमें। और अब जो पालक और धनिया है ना उसको भी हमने बारीक बारीक से काट लेना है। इसको मैंने चॉपर में नहीं डाला क्योंकि चॉपर में ना ये साथ में घूमने लगता है, अच्छे से कटता नहीं, इसलिए मैंने इसको डायरेक्ट काट लिया है चाकू से। और आप देख सकते हैं कि मैंने बेसन की क्वांटिटी कम रखी है और सब्जियों की ज़्यादा रखी है। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे मसाले। तो बहुत ही कम मिर्च मसाले इसमें डलते हैं। स्वाद अनुसार मैंने डाल दिया है नमक, आधा छोटा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर, एक छोटा चम्मच मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर और आधे से भी कम मैंने डाला है यहाँ पे गरम मसाला। एक मैंने यहाँ पे डाल दी है हरी मिर्ची। आप चाहें तो हरी मिर्ची को स्किप कर सकते हैं, यदि बच्चे वगैरह ने खाना है ना तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें लगेगा कि गाढ़ा हो रहा है हमारा बैटर, तो एक घूंट के लगभग हम यहाँ पे पानी और ऐड कर लेंगे। तो एकदम से ज़्यादा पानी नहीं ऐड कर देना है, नहीं तो फिर आपको बेसन और डालना पड़ेगा। अच्छे से मैंने एक घूंट के लगभग पानी इसमें और ऐड किया, अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इसको पाँच मिनट के लगभग मैं रेस्ट करने के लिए रख रही हूँ। जब हम इसको रेस्ट करने देंगे तो हमारे जो चिल्ले है ना बहुत ही अच्छे बन के रेडी हो गए। तो आप चाहें तो दस मिनट के लिए भी रेस्ट करने के लिए रख सकते हैं। तो पाँच मिनट हो गए थे फ्रेंड्स, मैं मैंने रख दिया है गैस पे पैन गरम होने के लिए। और जो हमने मिक्सचर रेडी करके रखा है उसको एक बार मैंने फिर से मिक्स कर लिया है। इधर पैन भी हो गया था अच्छे से गरम, तो आधा चम्मच के लगभग मैंने इसमें डाल दिया है घी। आप चाहें तो यहाँ पे कुकिंग ऑयल भी यूज कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा आपने यहाँ पे घी तेल यूज नहीं करना है ताकि हमारी रेसिपी थोड़ी हेल्दी भी रहे। जैसे ही घी गर्म हो गया था, पैन गर्म हो गया था, दो से तीन चम्मच के लगभग मैंने इसमें डाल दिया है बैटर और अब इसको अच्छे से फैला देना है। बैटर को हमने ना पतला पतला ही रखना है, ज़्यादा मोटा हमने नहीं बनाना है। जितना हम पतला बनाएंगे ना उतना ही अच्छा ये क्रंची बन के रेडी होगा। तो अच्छे से फैला देना है और जो घी ना एक साइड हो गया था इसलिए मैंने पैन को ऐसे थोड़ा सा हिला के चिल्ले के चारों तरफ घी को कर दिया है। तो एक से डेढ़ मिनट में ही ये नीचे की साइड से अच्छे से सिक गया था। ऊपर से ना जब ये बबल से भी दिखाई देने लगते हैं बीच बीच में और थोड़ा ड्राई भी लगने लगता है तो हमें अच्छे से पता लग जाता है कि ये नीचे से सिक गया है। थोड़ा सा आप उठा के भी देख सकते हो कि नीचे से ये अच्छे से सिक गया है या नहीं। नीचे से अच्छे से सिक गया था और मैंने इसको पलट दिया है और ये देखिए नीचे से कितने अच्छे से सिक गया। सेम प्रोसीजर से हमने इसको ऊपर से दूसरी साइड से भी सेक लेना है। तो दोनों साइड से अच्छे से सिक गया है। जहाँ से लगा कि ये कच्चा है वहाँ से हमने थोड़ा सा दबाव देते हुए इसको अच्छे से सेक लेना है और ये ना बेहद ही लाजवाब बन के रेडी होता है। साथ में मैंने रख दी है भाई अपने लिए चाय, क्योंकि मेरे को ये चिल्ला ना चाय के साथ अच्छा लगता है या फिर मैं इसे ग्रीन चटनी के साथ भी खाती हूँ। तो ग्रीन चटनी के साथ भी ये बेहद ही लाजवाब लगता है। बच्चे इसे केचप के साथ खाना पसंद करते हैं। मैं टिफिन में भेजती हूँ ना तो साथ में उनको केचप भेज देती हूँ, उनको बहुत ही ये पसंद आता है। तो, तो आप भी रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, बच्चे के टिफिन में भेजना या फिर ब्रेकफास्ट में बनाना या फिर जब लगी हो छोटी मोटी सी भूख इवनिंग टाइम स्नैक्स में भी आप इसे बना सकते हो। और यदि हो आप हो वेट लॉस जर्नी पे तो उसमें भी आपकी मदद करने वाला है। उसके लिए आपको घी और तेल बेहद ही कम यूज करना है। तो चाय भी बनके हो गई थी रेडी, चिल्ला भी बनके हो गया है रेडी। तो आइए सब इंजॉय करते हैं। साथ के साथ मैंने दूसरा besan Chilla भी डाल दिया था, वो भी अच्छे से सिक गया था। पहले ना किनारी को अच्छे से छुड़ा लेना है ताकि हमारा ये टूटे ना, और फिर ऐसे नीचे से अच्छे से इसको हिला देना है ताकि पलटने में आसानी रहे। तो ये अच्छे से नीचे से सिक जाता है ना तो अच्छे से पलट भी जाता है, टूटता नहीं है बिल्कुल भी। ऐसे ही सब के सब चिल्ले मैंने रेडी कर लिए थे। तो फ्रेंड्स आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। और ऐसी ही सिंपल वीडियो देखने के लिए जुड़े रहना मेरे साथ।
तो बाय फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।